क्यों, तुम्हें क्या लगा आजकल की दुनिया में मम्मियों का काम बस इतना थोड़ी ना है कि वो तुम्हें 9 महीने पेट में रखे, उसके बाद 10-15 साल पाले, तुम्हारा मल मूत साफ करे। अब उनका काम ये भी है कि वो तुम्हें यूट्यूब पे व्यूज ला के दे। तो आज मैं आपकी जिससे मुलाकात करवाने वाला हूं, उन्होंने कोशिश करी है मूवी रिव्यूज करने की,
I'm a Marvel and DC fanatic and I'm
Back to my channel. I am Raghav Anand at Indian.
Vlogs बनाने की, रिएक्शन और कमेंट्री वीडियोस बनाने की,
करो भाई, काम धंधा छोड़ दो बहन।
लेकिन एट the end views आए by his mummy.
बात कर रहा व्यूज लेने के लिए तुम कुछ भी अंट बोलते रहो।
That Indian geek उर्फ raghav anand, जो है 18 से लेके 21 साल के पुरुष युवा यूट्यूबर। अब ये 18 के हैं या 21 के, मैं इसका आइडिया बिल्कुल नहीं लगा पा रहा क्योंकि ब्लॉग के नाम पे लिखा है इनने ये 18 के हैं। लेकिन जब मैंने इनके सारे पुराने वीडियोस देखे और उसके बाद मैंने इनकी डेट मैच करने की कोशिश करी तो मुझे इनकी डेट नहीं समझ, या फिर इनने एक आध दो क्लास स्किप करी है, पता नहीं कितने एज के हैं, जरा कमेंट में मुझे बता देना। लेकिन ये तो हो गई सीधी सीधी बात है। अब अपन करने वाले हैं कुछ <laughs> फक it यार, मतलब मैं सीधे बताया था उनका चैनल बढ़िया है, बिल्कुल फनी वाली वीडियो टाइप की बनाते हैं। तो वीडियो खोलना जाके इनकी 20 से 30 वीडियो देखोगे, रात के 1:30 बज जाएंगे, फिर तुम इनका फेयरवेल वाले वीडियो पे पहुंच जाओगे और पता नहीं क्यों रात में तुम रो रहे होगे इनका फेयरवेल देख के, जबकि तुम खुद के फेयरवेल पे नहीं रोए होगे। लेकिन अगर आप तब भी ढीठ इंसान हो और मुझे वॉच टाइम की भी जरूरत है, अपन बात करने वाले हैं इनके वर्तमान काल के बारे में। तो इन्होंने अपना चैनल बनाया था 2016 में और तब ये बनाया करते थे मूवी रिव्यूज। उसके बाद इन्होंने शुरू करा ब्लॉग करना।
है?
इनके चौराहे पे एक्सीडेंट हो जाने से लेकर
Yes, dramatic pause.
गांड फटे तो फटे, नवाबी न घटे।
इनके बोर्ड्स के रिजल्ट तक, इनका घर पे कुत्ता लेके आने से लेके उसके और खुद के पहले पीरियड्स तक, अपनी शादी से लेके इनकी सुहाग रात तक, सब चीज के ब्लॉग मिलेंगे इनकी चैनल पे, हर एक चीज के, हर एक चीज के।
Today is result.
और ये बताओ यार, ये कौन सा स्कूल है जो अपने बच्चों को गोवा पे ले जा रहा है स्कूल ट्रिप के नाम पे? हमारे वाले तो पचमढ़ी भी नहीं लेके गए थे, लेकिन मैं समझ सकता हूँ क्यों नहीं लेके गए थे। तुम बताना तुम्हारा स्कूल कौन सी जगह ले गया था तुम्हें ट्रिप पे। फिर इन्होंने शुरू करा चैलेंजेस लेना, ट्रुथ एंड डेयर खेलना।
You guys to give me dares in the comment section.
तो बर्फ में जलती हुई टी शर्ट पहन लेने से लेके बर्फ, मार्शमेलो, लंड मुंह में सब फंसाने की कोशिश करी, लेकिन जैसे मेरी वीडियोस में ह्यूमर नहीं मिलता है, इनकी वीडियो से व्यूज नहीं मिल पा रहे थे। फिर फाइनली एक चमत्कार हुआ और इन्होंने बनाया अपना पहला prank.
तूने सेक्स कर लिया कैसे?
वाह क्या एक्टिंग कर रहा है।
कुछ भी।
My girlfriend is pregnant prank on brother. Prank. Telling my mother about my girlfriend. Prank. Telling my girlfriend about my dick.
तुम झूठ बोल रहे हो।
क्यों, तुम्हें क्या लगा आजकल की दुनिया में मम्मियों का काम बस इतना थोड़ी ना है कि वो तुम्हें 9 महीने पेट में रखे, उसके बाद 10-15 साल पाले, तुम्हारा मल मूत साफ करे। अब उनका काम ये भी है कि वो तुम्हें यूट्यूब पे व्यूज ला के दे।
व्यूज लेने के लिए तुम कुछ भी अंट बोलते रहोगे।
और इसी तरीके से इनका पहला वीडियो वायरल गया और चैनल लगा चलने। बस थोड़े देर और वेट कर रहा हूँ मैं, अगर ऐसे ही चलता रहा तो बस करने जा रहा हूँ मैं प्रेग्नेंट किसी को।
बस फिर क्या है, वो दिन है और आज का दिन है। भैया ने एक मौका नहीं छोड़ा जिसके अंदर आंटी मिल जाए और इन्होंने थंबनेल में नहीं डाला हो। <laughs> प्रैंक। बस फिर क्या, रोस्टिंग की लहर आई और राघव भैया ने शुरू कर दिया रोस्ट करना। अब मैं इसमें कुछ कह नहीं सकता, रोस्ट ये अच्छा ही करते हैं, मतलब अब जो चीज़ मैं नहीं कह सकता उसमें नहीं कह सकते यार, मैं क्या करूँ, अच्छी है तो अच्छी है वीडियो, देख लो।
अफिलिएट मार्केटिंग स्कीम्स में पार्ट लो, बेंच अपना चुतिया कटवाओ, फिर Instagram रील्स पे औरों का चुतिया काटो।
मैं उनको छक्का बुलाऊंगा।
राघव भैया ने जिंदगी में हर टाइप का कंटेंट ट्राई किया है, ब्लॉग, रिएक्शन, कमेंट्री, बस ओरिजिनल कंटेंट ट्राई नहीं किया। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम कर रहे हैं ना कंटेंट, कोई दिक्कत नहीं है, तुम जैसा कर रहे हो करो, हम ओरिजिनल ट्राई करते हैं, सॉरी। लेकिन ये तो हो गई इनकी अतीत की बात है, अब अपन करने वाले हैं इनके वर्तमान की बातें। तो अब ये बनाते हैं रिएक्शन कमेंट्री टाइप के वीडियो, और अब ये अपने होम टाउन देहरादून को छोड़ के शिफ्ट हो चुके हैं न्यू दिल्ली में, जहां इनकी मम्मी नहीं है, लेकिन चैनल पे व्यूज तो चाहिए। तो अब ये वीडियोस बनाते हैं स्वयं जगत माँ Instagram रील्स पे, very original, very original.
Instagram reels, the most beautiful platform made till date.
मैं उनको छक्का बुलाऊंगा।
Pranked. पर पता नहीं क्यों लोग इनको इनकी कमेंट सेक्शन में प्यूडीपाई का छोटा टट्टा बुलाते हैं। लोग बुलाते हैं, मैं नहीं, लोग, मैं नहीं बुलाता, लोग, मैं अच्छा बच्चा हूं उनकी तरह।
मैं उनको छक्का बुलाऊंगा।
फिर अगर अपन राघव भैया की बात कर रहे हैं तो इनके भैया की कैसे ना की जाए, जिस तरीके से वो वीडियो में कहीं से भी आ जाते हैं, शब्द नहीं है मेरे पास।
मजबूर हैं पर आप नहीं।
बाकी वो अपना खुद का वीडियो डिजर्व करते हैं, आगे उनके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा मैं, टेंशन मत लो। लेकिन इनको देखने के बाद मुझे ये कंफर्म हो गया, मुझे लगता था यूट्यूबर्स बनते हैं, अब मुझे समझ आ गया यूट्यूब एक जेनेटिक डिजीज है, ये generation to generation pass on होता है। पर इनके पास है एक डॉग, और मेरी जिंदगी का बस एक रूल है, अगर तुम अपने माँ बाप को वृद्धाश्रम भी छोड़ के आ गए हो तो मैं आपको माफ कर दूंगा, अगर तुम्हारे पास एक डॉग है तो, और तुम मुझे माफ कर देना अगर मैं तुम्हें किसी बात पर ठेस पहुंचा दूं तो। बाकी ये सब मजाक एक तरफ तो ठीक है, लेकिन सच बता रहा हूँ, मैं बताता हूँ, मैंने इनको देखना शुरू करा था जब मैं छोटा बच्चा था, लंड ऐसा कुछ नहीं है। तो मैंने इन्हें एक आध साल पहले देखना शुरू किया था, और जब मैंने इनका वीडियो पहली बार देखा और मैं इनके सारे के सारे वीडियोस को चाट मारा, और वो Seriously बहुत अजीब एक्सपीरियंस था, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि मैंने एक और जिंदगी जी ली है, बेकार वाली, जो कि बिल्कुल भी अच्छा एक्सपीरियंस नहीं था। ये इतनी छोटी एज से वीडियोस बना रहे हैं कि इनकी पूरी जो आप ग्रोथ देखोगे, मतलब उसको देख के ऐसा लगता है कि जैसे तुम इनको छोटे से बड़ा होते देख रहे हो कुछ घंटों के अंदर, जो कि बहुत अजीब है। Moral of the story, Kabir कह गए थे, बनाने चले थे कंटेंट, लग गए हमारे लंड। मम्मी को थंबनेल में डालो जिसे स्वीटी भी तो बोल पाए, you don't deserve your mum. <laughs> बाकी सच में देखने के बाद में रियल में बहुत गंदा वाला एडिक्टिव चैनल है इनका, मतलब एक वीडियो में घुसने के बाद वो एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद देखते जाओगे। बाकी आपको मेरी अगली वीडियो में शाउट आउट मिल सकता है अगर आप इस वीडियो का स्क्रीनशॉट लेके मुझे और इनको टैग करते हो अपनी Instagram की स्टोरी पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस वीडियो का शाउट आउट जाता है किलर कृष्णा 94 को। बाकी अगर आप मुझे और पसंद करने लगे हैं तो मुझे नहीं, मेरे कंटेंट को, तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और नहीं करना है तो कोई बात नहीं, ये है एक कहानी, एक भद्दी कहानी, एंड कट।